हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल शिव कोचिंग क्लासेस पर स्वागत है। और class-12 chemistry NCERT में चैप्टर वन पढ़ा रहे हैं, जिसमें आपको इसके पहले के वीडियो प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, आप लोग देख लीजिएगा। और आज का जो टॉपिक है वो है जालक बिंदु क्या कहलाता है, क्रिस्टल जालक क्या कहलाता है, त्रिविम जालक किसे कहते हैं, या आपका इकाई सेल क्या है, इनके बारे में चर्चा करेंगे। तो स्टूडेंट, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप पढ़ के रहे हैं ठोस प्रवस्था। क्या पढ़ रहे हैं? ठोस प्रवस्था। ठोस प्रवस्था में ठोस क्या होता है कि जिनकी आकार, जिनकी आकार और आयतन क्या होती है, निश्चित होती है, उसे हम कहते हैं ठोस। क्या बोलते हैं? ठोस। ध्यान दीजिएगा, अभी जो आपका ठोस है किससे मिलकर बना हुआ है? रचक अवयव। रचक अवयव या इसे कहते हैं संरचनात्मक इकाई। संरचनात्मक इकाई। अब मैं आपको समझा रहा हूं बेसिक चीज, इन्हीं से आपका परिभाषा बनेगा, ध्यान दीजिएगा। ये रचक अवयव कौन कौन से हो सकते हैं? ध्यान दीजिएगा, रचक अवयव ये हो सकते हैं आयन। क्या हो सकते हैं स्टूडेंट? आयन हो सकते हैं, अणु, ठीक है, हो सकते हैं परमाणु या धातु परमाणु। धातु परमाणु। इस प्रकार से ये क्या हो सकते हैं? रचक अवयव हो सकते हैं। ठोस रचक इकाइयों से बना हुआ है, रचक अवयव से बना हुआ है, अर्थात संरचनात्मक, संरचनात्मक इकाई से बना हुआ है। ये संरचनात्मक क्या इकाई क्या है? आयन है, अणु, परमाणु या धातु परमाणु हो सकते हैं। क्लियर? ये चीजें बेसिक चीजें हैं। अब हम क्या करते हैं कि इन आयन, अणु, परमाणु या धातु परमाणु को बिंदु के आकार में प्रदर्शित करते हैं। किस क्रम में? बिंदु के आकार में। और स्टूडेंट, इन बिंदुओं को ही हम क्या कहते हैं? तो कहते हैं जालक बिंदु। क्या कहते हैं? जालक बिंदु। कुछ चीजें समझ में आई कि ठोस के रचक अवयव, ठोस का मतलब है ठोस के क्रिस्टल हो सकते हैं, क्रिस्टल में क्या हो सकते हैं? आयन बिंदु हो सकते हैं। तो ठोस के क्रिस्टल के रचक अवयव परमाणु, अणु या आयन को बिंदु के रूप में दर्शाए जाते हैं और ये बिंदु ही क्या कहलाते हैं? जालक बिंदु। तो पहला आपका डेफिनेशन है, देखिए यहां पर जालक बिंदु क्रिस्टल के रचक अवयव परमाणु, अणु या आयन बिंदु द्वारा दर्शाए जाते हैं, ये बिंदु जालक बिंदु कहलाते हैं। तो जालक बिंदु समझ गए। देखिए कोई भी चीज है बेसिक पकड़ो आप, और बेसिक पकड़ोगे तो आसानी से उसे आप परिभाषित कर पाओगे। अब इसके बाद आपका है क्रिस्टल जालक। देखिए अब इसी के आगे आपको बिंदु के आधार पर ही समझाना है। जैसे मैंने क्या कहा, ये आपका क्या है? जालक बिंदु है, किसी भी क्रिस्टल का जालक बिंदु। और इनको जब हम निश्चित क्रम में व्यवस्थित कर दें, निश्चित क्रम में क्या कर दें, व्यवस्थित कर दें, जैसे हम व्यवस्थित कर ही रहे हैं, तो एक प्रकार से ये क्या बना देती हैं, आकृति बना देती हैं। ये क्या बना देती हैं, आकृति। जैसे मैं इनको मिला दूं, इनको मिला दूं तो ये आपको दिख रहा होगा एक आकृति बन जाती है। इन जालक बिंदुओं को मिला दिया जाए तो एक आकृति बन जाती है और इस आकृति को हम कहते हैं क्रिस्टल जालक। क्या कहते हैं? क्रिस्टल जालक। हो सकता है ये किसी प्रकार से भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं, कैसे भी हो सकता है, ठीक है ना, कैसे भी हो सकता है। आकृति मुझे पता नहीं है, चतुष्कोणी, अष्टफलकी, त्रिविमी, द्विविमी, किसी भी आकृति का हो सकता है। पहले आपको केवल जालक बिंदु और क्रिस्टल जालक समझना है। तो जालक बिंदुओं की पुनरावृत्ति से, है ना, एक निश्चित ज्यामिति का निर्माण होता है। एक निश्चित ज्यामिति, ज्यामिति का मतलब होता है संरचना, तो एक संरचना का निर्माण होता है या जालक बिंदु त्रिविमी व्यवस्था से एक निश्चित ज्यामिति को जन्म देती है। बिंदुओं द्वारा दर्शाई गई यही ज्यामिति क्या कहलाती है, त्रिविम जालक या क्रिस्टल जालक। तो देख सकते हैं, पहले मैंने समझाया, अब आपको परिभाषा समझना है। जालक बिंदुओं की त्रिविमी व्यवस्था एक निश्चित ज्यामिति को जन्म देती है। बिंदुओं द्वारा दर्शाई गई यह ज्यामिति क्या कहलाती है, त्रिविम जालक या क्रिस्टल जालक कहलाती है। तो क्रिस्टल जालक भी आप समझ गए होंगे कि कहने का मतलब एक प्रकार से आकृति, जो आपके जालक बिंदु है उन्हीं के माध्यम से एक प्रकार की आकृति बनती है, जिसे हम क्या कहते हैं स्टूडेंट, क्रिस्टल जालक कहते हैं। अब इसके बाद आप त्रिविम जालक के लक्षण समझ लें कि त्रिविम जालक का प्रत्येक बिंदु क्या कहलाता है, जालक बिंदु या जालक स्थान कहलाता है। प्रत्येक बिंदु, बिंदु का मतलब ये हो गया उसके रचक इकाई घटक, अर्थात संरचनात्मक इकाई, आयन हो सकते हैं, परमाणु अणु हो सकते हैं। तो ये बिंदु जो होते हैं वो क्या कहलाते हैं, जालक बिंदु और जालक स्थान कहलाते हैं। तो प्रत्येक बिंदु त्रिविम जालक के प्रत्येक बिंदु या तो जालक बिंदु होंगे या तो जालक स्थान, वही चीज है। प्रत्येक जालक बिंदु रचक अवयव दर्शाता है। रचक अवयव मतलब उससे मिलकर ये क्रिस्टल बना हुआ है, ठीक है ना। रचक अवयव, रचक अवयव मतलब जिससे मिलकर के वो क्रिस्टल बना हुआ है, वो उसे प्रदर्शित करता है प्रत्येक बिंदु, ठीक है। जालक बिंदु संयुक्त रूप से जालक की ज्यामिति दर्शाते हैं। ज्यामिति मतलब आकृति, मतलब जालक बिंदु के जब समूह के रूप में आप कहीं रख दें, जैसे कई बिंदुओं का समूह, तो एक आकृति बन जाता है। तो ये आकृति क्या कहलाता है, एक प्रकार से स्टूडेंट कहलाता है क्या, तो ज्यामिति कहलाता है। तो इस प्रकार से आपने दो चीजें सीखा अभी, क्या क्या सीख लिया, जालक बिंदु, त्रिविम जालक या क्रिस्टल जालक। ध्यान दीजिएगा, त्रिविम जालक क्रिस्टल जालक वही है। त्रिविम जालक आ जाए या क्रिस्टल जालक आपसे कोई पूछे तो एक ही डेफिनेशन है। अब आपको बेहतरीन डेफिनेशन इससे लिख लेना है, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लिया करो, नहीं तो डिस्क्रिप्शन पे लिंक होगा व्हाट्सएप ग्रुप, वहां पे जुड़ जाना, तो वहां पर भी आपको नोट्स मिल जाया करेगा, ठीक है। अब देखते हैं इकाई सेल। इकाई सेल या एकक सेल क्या है, यूनिट सेल जिसे बोलते हैं।
तो एकक सेल या इकाई सेल को समझने के पहले आपको सेल समझना है कि जालक बिंदुओं की पुनरावृत्ति योग सूक्ष्मतम समूह सेल कहलाता है। मतलब एक छोटा सा समूह, जैसा कि आपने अभी यहाँ पर देखा, ये एक बड़ा समूह दिख रहा है। जैसे मैं कह देता कि यहाँ पर तीन जालक बिंदु हैं और यदि इनके समूह को यदि मैं कह देता तो ये जो आपका हो जाता है एकक सेल, सूक्ष्मतम समूह। सूक्ष्मतम समूह क्या कहलाता है? एकक सेल। हो सकता है ऐसा भी हो सकता है, ये आपका यहाँ से यहाँ तक, ये क्या कहलाया? एकक सेल का, सॉरी सेल कहलाया। सेल मतलब सूक्ष्मतम, छोटा से छोटा भाग। क्लियर है ना? जैसे आपके कई थोड़ी जालक बिंदु हैं, आपस में क्या हुए? पुनरावृत्ति हो गए और पुनरावृत्ति के बाद एक समूह का निर्माण करते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं? सेल कहते हैं। क्या कहते हैं? सेल कहते हैं। क्लियर है? यहां पर देख सकते हैं जालक बिंदुओं का पुनरावृत्ति योग सूक्ष्मतम समूह सेल कहलाता है। आगे बात करेंगे एकक सेल। क्रिस्टल में रचक अवयवों के क्रमबद्ध रूप में व्यवस्थित होने के फलस्वरूप जो सूक्ष्मतम इकाई बनती है एकक सेल कहलाती है। अब देखिए, क्रिस्टल के रचक अवयवों के क्रमबद्ध के रूप में व्यवस्थित होने, यहां पर क्या बोला था? पुनरावृत्ति। पुनरावृत्ति होने से जो समूह बनता है, एक छोटा सा सेल बनता है, लेकिन सेल से छोटा सा बड़ा समूह एकक सेल कहलाएगा। कहने का मतलब जब एक निश्चित क्रम में क्रमबद्ध कह रहा है, यहां पर क्रमबद्ध की बात आ गई है, यहां पुनरावृत्ति हो रहा क्रमबद्ध है या नहीं है, लेकिन जब पुनरावृत्ति हो रहा तो क्रमबद्ध तो होगा ही होगा, ध्यान रखिएगा। तो यहां पर स्टूडेंट क्रिस्टल में रचक अवयव जो होते हैं एक निश्चित क्रमबद्ध से व्यवस्थित रहेंगे और क्रमबद्ध के व्यवस्थित होने के फलस्वरूप एक सूक्ष्मतम समूह बनाएंगे, ठीक है ना, एक सूक्ष्मतम इकाई बनाते हैं जिसे हम क्या कहते हैं? एकक सेल। जैसा कि आपने अभी ये डायग्राम में देखा, ये आपका हम मान सकते हैं ये क्या है, एक प्रकार से एकक सेल है। एक निश्चित क्रम से आप देख सकते हैं कि इनके बीच जो आकृति है वो वर्गाकार है, है ना। तो एक निश्चित क्रम के फलस्वरूप एक समूह बनता है, एक इकाई बनता है, जिसे हम कहते हैं स्टूडेंट क्या बोलते हैं? एकक सेल या इकाई कोशिका, यूनिट सेल इंग्लिश में बोलते हैं यूनिट सेल। अब ये दो प्रकार होते हैं, द्विविमीय एकक सेल और त्रिविमीय एकक सेल। तो एकक सेल की परिभाषा आप लोगों ने समझ लिया है। इसके बाद द्विविमीय एकक सेल को परिभाषा आप लोग देख लीजिए। जालक का सूक्ष्मतम भाग जो पुनरावृत्ति पर जालक निर्माण करता है द्विविमीय एकक सेल कहलाता है। अब थोड़ा सा आपको यदि मैं कहूं कि चार्ट के रूप में आप तैयार कर लें तो और अच्छा रहेगा। सबसे पहले आप लोग यहां पर बना लें इकाई सेल। इकाई सेल है, इकाई सेल को कितने भागों में बांटा गया है? दो भागों में बांटा गया है। ऐसे आप लोग बना लीजिएगा। एक है द्विविमीय एकक सेल, द्विविमीय एकक सेल, और दूसरा है आपका त्रिविमीय एकक सेल। ऐसा जब आप स्ट्रक्चर के रूप में रूप में बना लेंगे तो आपसे याद रहेगा स्टूडेंट। अब मुख्य रूप से जो त्रिविमीय एकक सेल है, इसको हम बांट सकते हैं कितने भागों में? मुख्य रूप से दो भागों में। और इसको जो है बांटेंगे पाँच भागों में। कितने भागों में? पाँच भागों में बांटेंगे। क्लियर है? इसको पाँच भागों में बांटेंगे। पहला आपका वर्गाकार, ठीक है, वर्गाकार। दूसरा आपका जाला किसका बनेगा? एकक सेल बनेगा वर्गाकार। दूसरा है चौकोर, चौकोर के आकार का बनता है, है ना, चौकोर, ठीक है। तीसरा है आयताकार, आयताकार शायद आपके सिलेबस में नहीं भी है बट आपको जानना जरूरी है। फिर षटभुजी, ठीक है, चौथा हो गया षटभुजी। और आपका पांचवा है सम चतुर्भुजी, सम चतुर्भुजीय। मैं यहाँ पर आपको समझा रहा हूँ, ठीक है ना, इनको भी मैं बताऊँगा अभी, लेकिन अभी आप इसको आज इतना ही समझें कि इसको चार्ट के रूप में बना लें ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो सके। इसके बाद इसको दो भागों में बांटा गया स्टूडेंट, इसको दो भागों में बांटा गया है। इसके दो भाग कौन कौन से हैं? प्राथमिक एकक सेल, प्राथमिक एकक सेल, और जो दूसरा भाग है वो है आपका केंद्रित एकक सेल, केंद्रित एकक सेल। फिर इस केंद्रित एकक सेल को तीन भागों में बांटा गया है। क्लियर है, समझिएगा। पहला है काय केंद्रित एकक सेल, ठीक है, कैसा? काय केंद्रित एकक सेल। दूसरा है फलक केंद्रित एकक सेल, फलक केंद्रित एकक सेल, और तीसरा है अंतः केंद्रित एकक सेल जिसे बोलते हैं, ठीक है ना। क्या है? अंतः केंद्रित एकक सेल, अंतः केंद्रित। बस आपको इतना चार्ट के रूप में बना लेना है कि इकाई सेल को दो भागों में, द्विविमीय एकक सेल, त्रिविमीय एकक सेल। द्विविमीय एकक सेल को पाँच भागों में बांटा गया है, त्रिविमीय एकक सेल को दो, प्राथमिक एकक सेल और केंद्रित एकक सेल। केंद्रित एकक सेल को तीन भागों में, काय केंद्रित, फलक केंद्रित और अंतः केंद्रित एकक सेल के रूप में बांटा गया है। अब यदि मैं बात करूँ इस त्रिविम एकक सेल को सात भागों में बांटा गया है, लेकिन उसका जो कैटेगरी है अलग है। अंतरफलकीय कणों के आधार पर बांटा गया है, अक्षीय दूरियों के आधार पर बांटा गया है। इसको सात भागों में बांटा गया, जिसको हम चार्ट के रूप में आपके पास प्रस्तुत करेंगे, फिर बताएँगे ऑब्जेक्टिव टाइप कैसे क्वेश्चन आता है, ठीक है ना। तो त्रिविम एकक सेल को मुख्यतः दो भागों में बांटा गया है, लेकिन यदि अक्षीय दूरियों व अंतरफलकीय कोणों के आधार पर बात करें तो क्रिस्टल को सात भागों में बांटा गया है। कितने भागों में? सात भागों में। ऑब्जेक्टिव टाइप में आता है क्वेश्चन कि त्रिविमीय एकक सेलों में आपेक्षिक अच्छी दूरियों व अंतरफलकीय कोणों के आधार पर क्रिस्टल को कितने भागों में बांटा गया है, तो त्रिविमीय क्रिस्टल या एकक जेल को सात भागों में बांटा गया है, सात प्रकार होते हैं, ठीक है ना। ऑब्जेक्टिव ऐसा आ जाए, क्रिस्टल के तंत्र कितने होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं, तो सात प्रकार के होते हैं। ऑब्जेक्टिव टाइप में याद कर लेना, ये क्वेश्चन पूछा जाता है।
ठीक है ना। कितने प्रकार के? सात प्रकार से। तो जो अगला वीडियो आएगा स्टूडेंट उसमें अपन पढ़ेंगे ये त्रिविमी एकक सेल के बारे में, द्विविमी एकक सेल की परिभाषा और इनको सबको हम अगले वीडियो में चर्चा कर लेंगे, ठीक है। तो चलते हैं, छोटा सा वीडियो कराता हूं लेकिन आप लोग इसे पूरा तैयार कर लिया करें, नोट्स बना ले और अच्छे से तैयारी करें। चलते हैं, फिर मिलते हैं अगले वीडियो नए टॉपिक के साथ। अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।